हलो एवरिबन सेप छोटी बहू चैनल में स्वागत करते हैं आज बनाएंगे सुपर सॉफ्ट मुलायम एकदम रसीले जूसी हलवाई के जैसे मावा गुलाब जामुन इसे घर पर बनाने इतना आसान है कि आप एक बार ये वीडियो देख लेंगे बहुत ही आसानी से बिल्कुल सॉफ्ट मुलायम गुलाब जामुन बना कर तयार कर पाएंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो फ्रीज वीडियो को लाइक सियर कमेंट करें अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें चलिए बना कर तयार करते हैं सॉफ्ट मुलायम गुलाब जामुन यहां देखिए गुलाब जामुन बनाने के लिए हमने 500 ग्राम मावा लिया है ये होममेट मावा घर का बना हुआ है देखिए कितना सॉफ्ट मुलायम ये मावा है अगर आप मावा ले तो एक तम मुलाइम मावा का ही खुलाब जामन बना कर तयार करें इससे क्या होता है कि बहुत ही सौफ्ट एक तम मुलाइम खुलाब जामन बन कर तयार होते हैं देखिए दूसरे बरतने हमने मावा को टांसफर कर लिया है अब इसमें हम सो ग्राम के करीब मैदा आड़ कर देंगे मैदा हमें बस इतनी ही इसमें आदी मैदा को हमने उठा कर रख दिया है यहां हमने साथ ग्राम मैदा आड़ किया है इसमें यहां हमने 40 ग्राम सूजी लिय माबा गुलाब जामुन जब भी बनाएं आप मैदा और सूजी का मीजर्मेंट बिल्कुल पर्फेक्ट रखें तभी आपके गुलाब जामुन एकदम सौफ्ट मुलाइम बनका तयार होंगे अच्छी से मसलना आमें ज्यादा अधेली से इस तरह से रप करते हुए इसका दो तयार कर लेंगे इस तरह से हमने सौफ्ट डू बना लिया है अब यहां मिस्टप्ट गुलाब जामुन बना रहे हैं तो इसके लिए थोड़ा सा माबा साइड में लग देंगे निकालकर अधे बावा गुलाब जामुन की फिलिंग तयार करने के लिए हमने थोड़ी से तो से मसल मसल कर सारी चीजो को मिक्स कर लेंगे देखिए हमने दो तयार कर लिया अब इसमें एकटम हलवाई जैसे पना कर तयार करें तो थोड़ा सा इसमें एलो फूट कलर एड करेंगे जिससे कि ये अंदर से देखने में बहुत ही सुंदर लगते है इस तरह से बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे food कलर को इस चपिंग तयार लिए चलिए गुलाब जामन बना कर थे यहां पर देखिए हमने जो मावा लिया इस्सका एक पेड़ा इस तरह से छोटा सा बनाते हुई इसे गोल-गोल करते हुई इस तरह से हाथों से जो हमने फिलिंग तयार कि हुए इसे दबा कर अच्छा से अटों से प्रेस करते हुए इसकी गोल-गॉल बॉल्स बना लेंगे ऐं 산 कि हमने अच्छी से इसे एक्दम क्लीन बॉल बना कर तयार कर लें कि इतना हमार जो मावा है बहुत है स्मुद एकदम बनकर तयार हुआ है तिक यृट समय गुलाब जामुन बना कर एक करके अगरत कर्लेंगे छृट जबसे हमने फिलिंग को इस तरह से मावं में घर दिया है इस इसे हाथों से प्रेस करते हुए अच्छी से इस तरह से पैक कर देंगे विसकी दोबारा से बाल्स बना कर इसी तरह से सारे गुलाब जामून को हम रेडी कर लेंगे यहां देखिए हमने नहीं कोई बेकिंग पावडर नहीं कोई बेकिंग सोडा इसमें डाला आया तो के लिए 10 मिनट के लिए ऐसी गुलाब जामून को रख देंगे रबर करके यहां हमने देखिए ओईल को हलका सा गर्म कर लिया है गुलाब जामून को रेच्ट देने के बाद में इस तरह से बिल्कुल लो फ्लेम पर एक करके सारे गुलाब जामून को डालते हुए को इस तरह से लाते हुए बिना कर्ची लगाए गुलाब जामून को घुमाते हुए इस तरह से फ्राई करना है जब तक यह गोल्डन ना हो जाए गुलाब जामून हमारे हलके से गोल्डन हो चुके हैं तो इन्हें कर्ची से इस तरह से फ्राई कर लेंगे सुरू में गैस का फ्लेम बिलकुल लो रखना है जब ये गोल्डन हो जाए तब मीडियम गैस करके इने फ्राई करना है देखिए सारे गुलाब चामुन को इस तरह से अमने फ्राई करके निकाल देना है यहां हमने गुलाब जामुन की चासनी को पहले से बना कर तयार करके लिया है आदा किलो चीनी डाल कर आदा लीटर पानी में से बना कर तयार किया है यह बिना किसी तारवाली चासनी बना कर तयार किया है एक तम गर्म गर्म चासनी में इन्हें डुबोना है इनमें हमने थोड़ा सा ओरेंज फूट कलर थोड़ा सा एलाइची पाउडर एड़ किया है अब इन्हें कबर करके 10 मेट के लिए छोड़ देंगे यहाँ पर दोबारा से जितने भी गुलाब जामुन है उन्हें बिलकुल लो फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे इससे कि यह गुलाब जामुन पिछके नहीं एकदम गोल बने रहें सारे गुलाब जामुन को कवर करके रख देंगे एक गंटे के लिए देखिए सुपर मुलाइम हमारे गुलाब जामुन बन कर तैयार हो चुके एकदम लग रहे है ना हलवाई जैसे बहुती टेश्टी मुलाइम सौफ्ट हमारे गुलाब जामुन बन कर तैयार हुए अंदर से इसका टेक्सर दिखाते हैं कट करके देखिए कितने जूसी सब्सक्राइब कर ले थैंक्स पर पॉचिंग मैं वीडियो